हेलो गाइस, नमस्कार, welcome to online GYAN by ANAND। तो साथियों, शाम का बज चुका है आठ। उत्तराखंड सामान्य ज्ञान की जो हमारी डेली ONE LINER महासीरीज आ रही है उसको आगे बढ़ाते हैं। मित्रगणों, इस सीरीज़ को आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है क्योंकि इस सीरीज़ से डायरेक्टली क्वेश्चन फंस रहे हैं और आपको इस सीरीज़ के पिछले पार्ट देखने हैं। आज हमारा फोर्टी फाइववां पार्ट है। फोर्टी फोर पार्टों को हमने एक ही प्लेलिस्ट में क्रिएट किया हुआ है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट है, सारे पार्ट आपको वहाँ पे उपलब्ध हो जाएंगे। चलिए बिना देरी के आज की सीरीज़ की शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से। आज का पहला प्रश्न है, उत्तराखंड में अंग्रेजी शासन की नींव पक्की करने वाला कमिश्नर का नाम बताइए। तो उत्तराखंड में अंग्रेजी शासन की नींव पक्की करने वाला कमिश्नर था विलियम ट्रेल। साथ ही उत्तराखंड का कुमाऊं का पहला कमिश्नर बनाया गया था ई गार्डनर को अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में। अठारह सौ पंद्रह ईस्वी से अठारह सौ सोलह के मध्य एक साल तक ही ई गार्डनर कुमाऊं का कमिश्नर बना। कुमाऊं कमिश्नर फिर बना साथियों ई गार्डनर के बनने के बाद अठारह सौ सोलह में ही अस्थायी तौर अस्थायी तौर पे विलियम ट्रेल को कुमाऊं का कमिश्नर बना दिया गया था। अठारह सौ सत्रह में जो था पूर्ण रूप से स्थायी तरीके से विलियम ट्रेल को कुमाऊं का स्थायी कमिश्नर बना दिया था साथियों। और कुमाऊं का स्थायी कमिश्नर अठारह सौ सत्रह से बनने के बाद असली नींव जो रखी कुमाऊं में अंग्रेजी शासन की विलियम ट्रेल ने ही रखी। विलियम ट्रेल अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ पैंतीस तक कुमाऊं का कमिश्नर रहा, जो साथियों ब्रिटिश गढ़वाल इतने बड़े क्षेत्र का पूरा एक सिंगल कुमाऊं कमिश्नर था। पूरा क्षेत्र जो ब्रिटिशर्स के अंदर पे था, चाहे वो गढ़वाल का एरिया हो चाहे कुमाऊं का एरिया हो, पूरे का कमिश्नर अठारह सौ सत्रह तक अठारह सौ पैंतीस तक कौन था? विलियम ट्रेल साथियों। और अठारह सौ उनचालीस में ब्रिटिश गढ़वाल को अलग कर दिया था और अपनी राजधानी उन्हें श्रीनगर कर दी थी। और अठारह सौ उनचालीस में ब्रिटिश गढ़वाल और कुमाऊं करके दो जनपद हो गए थे। और ब्रिटिश गढ़वाल में छोटे-छोटे जो कमिश्नर थे उनको असिस्टेंट कमिश्नर को नियुक्त कर दिया था विलियम ट्रेल के द्वारा। और कुमाऊं का जो स्थायी शासन अंग्रेजी शासन की नींव रखी थी विलियम ट्रेल ने रखी थी। अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ पैंतीस तक यहाँ का वो कमिश्नर रहा। दूसरा सवाल, ऋषिकेश का सबसे पुराना मंदिर कौन सा है? तो ऋषिकेश का सबसे पुराना मंदिर है भरत मंदिर। तीसरा सवाल, जगजीत सिंह का संबंध किस खेल से है? तो जगजीत सिंह का संबंध है भारत्तोलन यानी वेट लिफ्टर हैं जगजीत सिंह जी, हमारे उत्तराखंड के वेट लिफ्टर। अगला सवाल, मुकुंदीलाल के शब्दों में आज़ाद हिंद फौज की जो नींव बोने वाले का नाम बताइए। तो मुकुंदीलाल के शब्दों में आज़ाद हिंद फौज की नींव रखने वाले चंद्र सिंह गढ़वाली हैं। आपको बता दें कैप्टन मोहन सिंह कहते हैं कि हमने पेशावर जो कांड हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को, उस तेईस अप्रैल उन्नीस सौ तीस को, उसके बाद उसके बाद ही हमने आज़ाद हिंद फौज बनाने का निश्चय लिया एकजुटता के कारण। तो बताया जाता है कि मुकुंदीलाल के शब्दों में भी आज़ाद हिंद फौज के बीज बोने का चंद्र सिंह गढ़वाली।
ही हैं। अगला सवाल, हर्बल खेती के जनक किसे कहते हैं? तो हर्बल खेती के जनक है श्याम सुंदर दिगारी। अगला सवाल है, फ्रंटियर मेल के संपादक कौन है? तो फ्रंटियर मेल के संपादक हैं आमिर चंद्र वर्थवाल। अगला सवाल है, उत्तराखंड राज्य का पहला चिड़ियाघर कौन सा है? तो उत्तराखंड राज्य का पहला चिड़ियाघर है मालसी डियर पार्क, जो देहरादून के मसूरी रोड में है साथियों, और यह उत्तराखंड राज्य का पहला चिड़ियाघर है। अगला सवाल, उत्तराखंड राज्य की किस घटना को क्रूर शासक की क्रूर साजिश कहा जाता है? साथियों, मुजफ्फर कांड या मुजफ्फर जिला हुआ, रामपुर तिराहा कांड या मुजफ्फर कांड इसको हम कहते हैं, एक ही है दोनों। मुजफ्फर तो जिला हो गया, रामपुर तिराहा में है जिले, मुजफ्फर जिले के रामपुर तिराहा कांड में हुआ है घटना, इसलिए हम इसको कभी मुजफ्फर कांड कहते हैं, कभी रामपुर तिराहा कांड कहते हैं, दोनों एक ही हैं। साथियों, यह घटना पृथक राज्य आंदोलन कार्यों से संबंधित है। उत्तराखंड की अलग उत्तराखंड यूपी से अलग हो, उस अपने राज्य के निर्माण के लिए गए थे हमारे उत्तराखंड के आंदोलनकारी। साथियों, दिल्ली जा रहे थे, दो अक्टूबर को गांधी जयंती थी, उस अवसर पर दिल्ली के लिए रवाना हुए थे लगभग बहुत से हमारे उत्तराखंड के आंदोलनकारी। और यूपी सरकार ने तब मुलायम सिंह यादव की सरकार थी यूपी में, उनने तो मुजफ्फर के रामपुर तिराहा पे हमारे उत्तराखंड के आंदोलनकारी को रोक दिया। यह घटना थी एक अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानबे की। और इस घटना में क्या हुआ साथियों, जैसे ही हमारे उत्तराखंड के आंदोलनकारियों को यहाँ पे रोका गया, अंधाधुंध गोलियाँ बरसा दी गई थी आंदोलनकारियों पर, लाठीचार्ज हो गया था। और कई आंदोलनकारी, जब सुबह का नज़ारा हम देखें दो अक्टूबर का रामपुर तिराहा कांड में लाशें ही लाशें बिछी थी। बताया जाता है कि सात से आठ लोग हमारे उत्तराखंड के आंदोलनकारी अलग राज्य की मांग को लेकर यहाँ पे शहीद हो गए थे। और बे, बेहद ही शर्मनाक एक बात भी हुई साथियों, हमारे उत्तराखंड के आंदोलनकारी में कुछ महिला भी थी, उनके साथ क्रूर व्यवहार, एक अत्याचारी व्यवहार यहाँ के जो पुलिस थी उनके द्वारा किया गया था इस रामपुर कांड में साथियों। तो दिल्ली जा रहे थे दो अक्टूबर के दिन, एक अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे की घटना थी ये, ये यहाँ पर रामपुर तिराहा कांड है। तो इसको एक निंदा की जाती है, एक बड़ा उत्तराखंड आंदोलनकारी में एक, एक बड़ा भद्दा चेहरा माना जाता है इस कांड को साथियों। अगला सवाल, उत्तराखंड की जनसंख्या दस की वृद्धि दर कितनी हुई? तो 2010, 2001 टू 2011 में कितनी जनसंख्या बढ़ी हमारे उत्तराखंड की, आपको बताना है। तो 2001 टू 11 में अठारह दशमलव एट वन प्रतिशत जो है हमारी जनसंख्या वृद्धि दर रही। आर्यन पंत का जन्म स्थल कौन सा है? तो आर्यन पंत को हम अल्मोड़ा की बेटी पाकिस्तान की बहू उपनाम से भी जानते हैं। अल्मोड़ा में इनका जन्म हुआ था और पाकिस्तान में इनकी शादी हुई थी, तब इनको अल्मोड़ा की बेटी पाकिस्तान की बहू हम कहते हैं। उत्तराखंड के प्रथम लेफ्टिनेंट जनरल कौन है? तो उत्तराखंड के प्रथम लेफ्टिनेंट जनरल बने सुरेंद्र सिंह पंवार जी। लधिया नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? तो लधिया नदी का उद्गम स्थल है गजार नामक स्थान जो पिथौरागढ़ में पड़ता है।
बाघों का संरक्षण किस पार्क को कहते हैं? तो बाघों का संरक्षण कहते हैं हम साथियों जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क को। आपको अवगत करा दें, एशिया का हमारा एक पहला नेशनल पार्क है यह जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। 1936 में तत्कालीन जो गवर्नर थे हैली के नाम पे हैली नेशनल पार्क इसको रखा गया नाम 1936 में। और साथ ही उस उस समय बंगाल जो बाघ था उसके वो क्योंकि लुप्त हो रहा था, बंगाल बाघ के संरक्षण के लिए यह पहला प्रयास किया गया। यहाँ पे हैली नेशनल पार्क के नाम से यहाँ पे इसकी स्थापना की गई। और आपको बता दें, जैसे ही भारत हमारा आज़ाद हुआ उसके बाद इसका नाम रामगंगा नेशनल पार्क रख दिया था। और उन्नीस सौ सत्तावन में महान प्रकृति प्रेमी जिम कॉर्बेट के नाम पे इसका नाम जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क रख दिया था। और बाघों के संरक्षण के लिए अब माना जाता है प्रोजेक्ट टाइगर यहाँ पे शुरू हुआ था साथियों उन्नीस सौ तिहत्तर में, तो आपको ये डेट भी पता होनी चाहिए। अगला है जड़ी बूटी शोध संस्थान, शोध संस्थान एवं विकास संस्थान कहाँ पे? जड़ी बूटी शोध संस्थान एवं विकास संस्थान है चमोली गोपेश्वर में। औषधि एवं सुगंधित पौध संस्थान कहाँ पर है? तो औषधि एवं सुगंधित पौध संस्थान है वैद्यनाथ में। रसायन विज्ञान एवं वानस्पतिक विभाग कुमाऊं विश्वविद्यालय कहाँ पर है? नैनीताल में। रसायन विभाग एवं वनस्पति विभाग एवं वनस्पति विभाग गढ़वाल विश्वविद्यालय कहाँ पर है? श्रीनगर में। एक बार अच्छे तरीके से समझो, रसायन विभाग एवं वनस्पतिक विभाग और वनस्पति विभाग एवं गढ़वाल विश्वविद्यालय कहाँ पर है? श्रीनगर में स्थापित है। जीबी पंत हिमालय पर्यावरण एवं विकास संस्थान कहाँ पर है? तो जीबी पंत हिमालय पर्यावरण विकास संस्थान है अल्मोड़ा कटारमल में। इंडियन मेडिसिन संस्थान कहाँ पर है? तो इंडिया मेडिसिन संस्थान है अल्मोड़ा में। Indian Institute of Ayurvedic for Drugs and Research Centre है रानीखेत अल्मोड़ा में। कोऑपरेटिव ड्रग्स फैक्ट्री स्थित है ताड़ीखेत अल्मोड़ा में। नेहरू पर्वतारोहण संस्थान एनआरआई की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुई उत्तरकाशी में। जड़ी बूटी एवं विकास संस्थान कहाँ पर है? गोपेश्वर चमोली में है। राज्य शैक्षणिक एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पर है? नरेंद्र नगर टिहरी में है। वीर चंद्र सिंह गढ़वाली राजकीय मेडिकल कॉलेज कहाँ पर है? श्रीनगर पौड़ी में है। केंद्रीय भवन निर्माण संस्थान कहाँ पर है? रुड़की में। एनआईटी राष्ट्रीय तकनीकी संस्थान कहाँ पर है? तो एनआईटी राष्ट्रीय तकनीकी संस्थान है टिहरी, टिहरी में, जो श्रीनगर, टिहरी श्रीनगर में। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड लोक सेवा आयोग है हरिद्वार में। देव संस्कृति विश्वविद्यालय कहाँ पर है? देव संस्कृति विश्वविद्यालय है हरिद्वार में। शांति कुंज कहाँ स्थापित है? तो शांति कुंज है हरिद्वार में। उत्तराखंड में फल संरक्षण केंद्र स्थित है, तो उत्तराखंड का फल संरक्षण के स्थित केंद्र स्थित है रामगढ़ नैनीताल में आता है। उत्तराखंड में इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड में इलेक्ट्रॉनिक उद्योग है हमारा लैंसडाउन पौड़ी में। अच्छा सवाल है भी। उत्तराखंड में शिल्प उत्पादों को प्रदर्शित किया जाता है, तो उत्तराखंड के जो भी शिल्प उत्पाद हैं उनको बेचा जाता है हिमाद्री ब्रांड के नाम से। ये भी अच्छा सवाल है।
उत्तराखंड में हस्तशिल्प एवं हथकरघा हेतु क्राफ्ट डिजाइन केंद्र कहाँ पर स्थापित है? तो उत्तराखंड में हस्तशिल्प एवं हथकरघा हेतु क्राफ्ट डिजाइन की जो स्थापना है काशीपुर उधम सिंह नगर में की गई। उत्तराखंड में नेस्ले कंपनी का कारखाना कहाँ पर है? तो उत्तराखंड में नेस्ले कंपनी का कारखाना है पंतनगर में। उत्तराखंड में वैक्सीन कारखाना कहाँ पर स्थित है? तो उत्तराखंड में वैक्सीन कारखाना है नैनीताल के पटवा डांगर में। प्रथम नौसेना अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम नौसेना अध्यक्ष हैं देवेंद्र जोशी जी। यह नौसेना के हमारे अध्यक्ष बने 31 अगस्त 2012 से 26 फरवरी 2014 तक। हमारे देवेंद्र जोशी जी अल्मोड़ा जनपद से बिलोंग करते हैं। ये कब बने? 31 अगस्त 2012 से 26 फरवरी 2014 तक नौसेना के अध्यक्ष रहे। गढ़वाल की पहली फिल्म कौन सी थी? तो गढ़वाल की पहली फिल्म थी जगवाल, उन्नीस सौ तिरासी में बनी। साथियों आपको बता दें उत्तराखंड में फिल्मी इतिहास, तो उन्नीस सौ तिरासी में पारेश्वर गौड़ के इसके निर्माता हैं, उनके द्वारा इस, इसकी यह निर्माण किया गया। गढ़वाली भाषा में पहली फिल्म बनी है जगवाल करके उन्नीस सौ तिरासी में, और इसकी भाषा थी गढ़वाली। और आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बता दूं, जगवाल का जो हिंदी मतलब होता है, जगवाल तो गढ़वाली भाषा का शब्द है, इसका हिंदी जो अर्थ होगा इसका मतलब होता है जगवाल मतलब जाग कहते हैं ना, इंतजार, रुक जा मतलब इंतजार। जगवाल का हिंदी अर्थ क्या होता है? इंतजार। एक अच्छी चीज़ मिली। और आपको बता दें इसी तरह है इसके निर्माता और निर्देशक हैं पारेश्वर गौड़ जी, और वो खुद ही इस, इसको लीड भी कर रहे थे, यानी अभिनेता भी थे, नायक भी थे पारेश्वर गौड़, और इसकी नायिका भी पूछ देता है। तो जगवाल फिल्म के नायिका थी कुसुम बिष्ट जी। और एक सवाल यहाँ से ये भी बन सकता है कि कुमाऊनी भाषा, ये तो गढ़वाली भाषा की पहली फिल्म जगवाल हो गई, अब आता है कुमाऊनी भाषा की पहली फिल्म। कुमाऊनी भाषा की पहली फिल्म है मेघा, उन्नीस सौ छियासी में बनी, और इसके जो निर्माता थे जीवन सिंह बिष्ट थे। तो इतने फैक्ट आपको मिल गए। कुमाऊनी भाषा की फिल्म मेघा जीवन सिंह बिष्ट के द्वारा कुमाऊनी भाषा की पहली फिल्म कौन सी थी? मेघा आ। कोटी इच्छारी बांध किस किन नदी पर बना है? तो कोटी इच्छारी बांध बना है टोंस नदी पर। माता सीता की याद में प्रतिवर्ष कौन सा मेला लगता है? तो मनसार का मेला लगता है माता सीता की याद में प्रतिवर्ष। मलेरिया वैक्सीन की खोज करने वाले वैज्ञानिक रोनाल्ड रास का जन्म उत्तराखंड के किस स्थान में हुआ है? तो मलेरिया वैक्सीन की खोज करने वाले वैज्ञानिक रोनाल्ड रास का जन्म उत्तराखंड के अल्मोड़ा में हुआ है। हिमालय की पाद पर्वत श्रेणी को क्या कहते हैं? तो हिमालय की पाद पर्वत श्रेणी को कहते हैं शिवालिक। भिलंगना नदी में किसकी, किसने समाधि ली थी? तो स्वामी रामकृष्ण जी ने भिलंगना नदी में समाधि ली थी, तभी हम जो है टिहरी डैम को स्वामी राम तीर्थ रामकृष्ण तीर्थ सागर भी कहते हैं। गुमानी पंथ की रचनाएं किस साहित्य के अंतर्गत आती है? तो गुमानी पंथ की जो रचनाएं हैं वो आती हैं रीतिकाल के अंतर्गत। प्रसिद्ध धावक सुरेंद्र सिंह भंडारी किस क्षेत्र से हैं? तो प्रसिद्ध धावक सुरेंद्र सिंह भंडारी गैरसैंण से संबंधित हैं।
वर्ष 2010 में अर्जुन अवार्ड राज्य में किसे दिया गया? तो वर्ष 2010 का अर्जुन अवार्ड दिया गया एक अच्छे क्रिटिक जो लेक्चर है साथियों, क्रिटिक्स से इनने लेक्चर किया था इनने मतलब, तो रह, अमन रहमान इनका नाम है। पांडव नृत्य कौन से त्यौहार में किया जाता है? तो पांडव नृत्य किया जाता है दीपावली त्यौहार पर। उत्तराखंड लोक परंपरा के अनुसार कौन से देवता घोड़े पर सवार रहते हैं? तो उत्तराखंड लोक परंपरा के अनुसार गोलू देवता जो है, जिसे हम न्याय का देवता भी कहते हैं साथियों, वो घोड़े पर सवार रहते हैं। मधुमिता बिष्ट किस वर्ष पद्मश्री पुरस्कार? मधुमिता बिष्ट एक बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, आप लोग सब जानते हैं, उत्तराखंड से बिलोंग करती हैं। और मधुमिता बिष्ट को पद्मश्री पुरस्कार मिला सन 2006 में। उन्नीस सौ छियालीस में पर्वतीय क्षेत्र को अलग प्रशासनिक भाग बनाने की मांग किसने की थी? उन्नीस सौ छियालीस में पर्वतीय क्षेत्र को अलग प्रशासनिक भाग बनाने की मांग की थी बद्रीदत्त पांडे जी ने। गोचर को चरागाह बनाने के लिए किसानों को किसने प्रेरित किया था? तो ले, लेडी विलिंगटन ने जो गोचर स्थित चरागाह है उसको किसानों को प्रेरित किया था गोचर में चरागाह बनाने के लिए, लेडी विलिंगटन इनका नाम था। कौन सा ताल नंदा देवी के निकट है? तो नंदा देवी मंदिर परिसर के सबसे नज़दीक में है वेनी ताल। मुस्लिम इतिहासकारों ने तराई बाबर को किस नाम से संबोधित किया है? तो मुस्लिम इतिहासकार ने तराई बाबर को दामन ए कोह नाम से संबोधित किया है। किस नाम से? दामन ए कोह, तराई बाबर को। बाली चौड़ नामक स्थान जो चंद राजा भारती चंद से संबंधित है किस नदी के तट पर स्थित है? तो बाली चौड़ नामक जो स्थान है चंद राजा भारती चंद से संबंधित किस नदी के तट पर है? काली नदी के तट पर। महलवाड़ी प्रथा किससे संबंधित है? तो महलवाड़ी जो प्रथा है वो भू राजस्व से संबंधित है। दून में आलू की खेती किसने की थी? तो दून में आलू की खेती की थी मेजर यंग ने। कबूतरी देवी किस प्रकार के गाने गाती है? तो कबूतरी देवी जो है साथियों जागर गायिका के नाम से हम इनको जानते हैं। ऋतु सैन ऋतु रैण का जैसे गाने के जो प्रकार हैं वो गाती हैं जागर गायिका। सास बहू नामक खेत कहाँ पर स्थित? बागेश्वर में है सास बहू नामक खेत। नगरीय क्षेत्र को स्वच्छ रखने के लिए चलाई गई योजना कौन सी है? तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी निर्मल जवाहर योजना जो है नगरीय क्षेत्र को स्वच्छ रखने के लिए चलाई गई योजना है। कुमाऊनी बोली का पहला गायक किसने किसे माना जाता है? कुमाऊं कुमाऊनी बोली का पहला जो गीत गाया था आनंद सिंह नेगी जी ने गाया था। बेगुल नदी किस जिले में स्थित है? तो बेगुल नदी है उधम सिंह नगर में। प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? तो श्रीदेव सुमन ने 23 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को देहरादून में प्रजामंडल की स्थापना की थी। स्थायी बंदोबस्त इंडिया में कब लागू हुआ? तो लॉर्ड कार्नोवल कॉर्नवालिस ने सत्रह सौ तिरानवे में भारत में स्थायी बंदोबस्त लागू किया। अच्छा सवाल है, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने सन सत्रह सौ तिरानवे में। मुख्यमंत्री हुनर योजना कब प्रारंभ हुई? तो मुख्यमंत्री हुनर योजना हुई उत्तराखंड में पारित 2015 में। अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया जाता है हर वर्ष 15 मई को।
समुद्र दिवस कब मनाया जाता है? तो समुद्र दिवस मनाया जाता है आठ जून को। विषगंगा और मधुगंगा जो नदियां हैं कहाँ से निकलती हैं? तो विषगंगा और मधुगंगा नदियां निकलती हैं तारकेश्वर मंदिर लैंसडाउन पौड़ी से। 19 अगस्त सत्रह सौ सत्तावन को ईस्ट इंडिया कंपनी ने रुपये का पहला सिक्का बनाया था कहाँ पे? तो 19 अगस्त सत्रह सौ सत्तावन को ईस्ट इंडिया कंपनी ने रुपये का पहला सिक्का बनाया था कोलकाता में। उत्तराखंड राज्य का गीत क्या है? तो उत्तराखंड देवभूमि मातृभूमि सत सत अभिनंदन जो है उत्तराखंड राज्य का गीत है। इस गीत के जो राइटर हैं हेमंत बिष्ट हैं और इसमें जो गीत को गाया था नरेंद्र सिंह नेगी जी ने गाया था, जिनको हाल ही में गौरव पुरस्कार से नवाजा गया है साथियों। तो ये रह चुके हैं आज के हमारे सवाल। कैसे लगे आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अच्छे लगे तो लाइक भी ज़रूर करें, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन ऑन भी ज़रूर प्रेस कर लें साथियों। हर एक दिन आपको उत्तराखंड सामान्य ज्ञान का ऐसे ही सीरीज हम प्रोवाइड करेंगे। पिछले हमारे 44 पार्ट आपको देखने हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ऑल पार्ट को आप लोग जरूर देख लें। साथ ही हिंदी व्याकरण जनरल स्टडी के पार्ट पे आप लोग जरूर देख सकते हैं, हमारे चैनल पे पड़े हुए हैं। हिंदी व्याकरण की प्रैक्टिस सेट भी हम आपको रोजाना दे रहे हैं ताकि आपके आगामी एग्जाम में अच्छा प्रदर्शन आप लोग कर सको। तो इनका फ़ायदा आप लोग जरूर लो। फिर लाऊंगा मैं ऐसे सीरीज आपके सम्मुख। धन्यवाद। गॉड ब्लेस you. जय उत्तराखंड, जय देवभूमि।